नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिंकू, आप देख रहे हैं रेगाफ्लिक इन्फो। अब तक हम सभी को पता है कि विंटर सेशन चल रहा है, यानी कि शीतकालीन सत्र चल रहा है एंड इसी सत्र में जो क्रिप्टो करेंसी है उसका बिल आने वाला है एंड सिंपली उस बिल से डिसाइड हो जाएगी कि इंडिया में जो क्रिप्टो करेंसी है उसका फ्यूचर क्या होने वाला है। क्या यहाँ पे जो क्रिप्टो करेंसी है इंडिया में वो परमानेंटली बैन हो जाएगी या फिर सिंपली यहाँ पे रेगुलेट किया जाएगा। सो आज की इस वीडियो में एक और सिंपली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। उस अपडेट को बताने से पहले आप सभी को मैं बता देता हूं कि अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखे तो आप वो वीडियो भी देख लीजिए, क्योंकि आप में से बहुत सारे यूजर्स के मुझे कमेंट आ रहे हैं कि क्या हम ट्रेड करेंगे, होल्ड करेंगे, हमको जेल हो जाएगी, हमको सिंपली वहाँ पे बेल भी नहीं मिलेगी। सो गाइस, मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ, आई बटन में लिंक मिल जाएगा एंड आप प्रीवियस वीडियो देख लीजिए, आपको बहुत ही जो हेल्प होगी उन वीडियो को देखने के बाद आपके जो भी डाउट्स हैं मे बी वो क्लियर हो जाएंगे। अब बात करते हैं आज की जो लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है और ये काफी बड़ी यहाँ पे इंफॉर्मेशन निकल के आ रही है इकोनॉमिक टाइम के हवाले से, आप बोल सकते हैं कि इनकी वेबसाइट पे यहाँ पे पब्लिश किया गया है। यहाँ पे सिंपली मेंशन किया है कि जो क्रिप्टो करेंसी है सिंपली वो इंडिया में बैन होगा या फिर रेगुलेट होगा, या फिर आप बोल सकते हैं कि जो इंटरनेशनल एक्सचेंज है वो इंडिया में बैन होंगे या रेगुलेट होंगे। इन सभी का जो फाइनल डिसीजन है वो माननीय हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी, या फिर आप बोल सकते हैं कि मोदी जी ले सकते हैं फाइनल डिसीजन की एक्चुअल में करना क्या है। एंड सिंपली यहाँ पे हमारे माननीय प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी यहाँ पे जो भी डिसीजन होगा फाइनल वो डिसीजन लेंगे कि यहाँ पे जो भी फ्रेमवर्क बनाया जाएगा उसमें रेगुलेट किया जाए या फिर बैन किया जाए। जो भी डिसीजन होगा उनका डिसीजन यहाँ पे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि हम सभी को पता है कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं वो जो डिजिटल चीजें होती हैं उनको कितना ज्यादा अडोप्ट करते हैं। आप बोल सकते हैं कि वो बहुत ज्यादा एक तरीके से जो डिजिटल चीजें हैं उनको बढ़ावा देते हैं। एंड सिंपली यहाँ पे इसमें एक हाई लेवल जो मीटिंग है सिंपली वो की गई थी, जो कि यहाँ पे थर्सडे को जो मीटिंग है सिंपली वो की गई थी, यानी कि हम बोलेंगे कि जो 9 दिसंबर है यानी कि 9 तारीख को सिंपली यहाँ पे जो मीटिंग है वो यहाँ पे की गई थी। इस मीटिंग के अंदर जो काफी टॉपिक है उनको कंसिडर किया गया था कि यहाँ पे कौन से यहाँ पे जो कौन से वो है और कौन सी जो बातें हैं वो सही हैं और कौन सी बातें गलत हैं। तो जो भी चीजें हमको नहीं पता है सिंपली हमको तो सिर्फ यहाँ पे जो सोर्स होते हैं उनके माध्यम से ही यहाँ पे जो बातें हैं वो पता चलती हैं। जो भी चीजें होंगी वो हमको आने वाले टाइम में ही पता लगेंगी कि एक्चुअल में जो बातें हैं वो क्या है। और यहाँ पे जो स्टेक होल्डर है उनके यहाँ पे व्यू भी लिए गए हैं, इसके अंदर काफी जो कंसर्न है वो भी किए गए हैं और यहाँ पे जो वॉइस है वो भी रेज की गई है यहाँ पे जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है उसके माध्यम से। एंड सिंपली अब यहाँ पे जो पॉइंट्स है वो निकल के आ रहे हैं और इन पॉइंट्स को यहाँ पे समझना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर आप इनको नहीं समझोगे, इन पॉइंट को आप नहीं समझोगे तो काफी ज्यादा आपको कंफ्यूजन होगा। इसका कारण क्या है वो भी मैं अभी आपको यहाँ पे क्लियर करने वाला हूँ। यहाँ पे लगभग 3 से 4 जो ऑप्शन है या आप बोल सकते हो कि जो पॉइंट है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और जो इन्हीं ऑप्शन है इन पे यहाँ पे बहुत कुछ निर्भर करता है कि क्रिप्टो करेंसी का क्या फ्यूचर होने वाला है इंडिया में। इन ऑप्शन को जानने से पहले अगर आपने इस वीडियो को यहाँ तक देखा है तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस लाइक से ही काफी मोटिवेशन मिलता है। एंड अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए और घंटी पे दबा लीजिए, क्योंकि ऐसे ही मैं इंटरेस्टिंग वीडियो आपको लाता रहता हूँ। एंड सिंपली अगर आपने टेलीग्राम भी ज्वाइन नहीं किया तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर लीजिए। सबसे पहला जो पॉइंट है वो यहाँ पे है कि जितनी भी प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी है उनको यहाँ पे परमानेंटली एंड यहाँ पे सिंपली कंप्लीटली बैन कर दिया जाए। यहाँ पर मैं आपको क्लियर कर देना चाहता हूँ कि ये जो प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी वाला वर्ड है इसको आप जो डैश, मनोरो या फिर जेड कैश जो भी है सिंपली उनके साथ लिंक ना करें। यहाँ पे मेरे हिसाब से यहाँ पे जो प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी है उनकी यहाँ पे डेफिनेशन क्या है मैं पहले भी आपको बता चुका हूँ, लेकिन अगेन सिंपली मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पे प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी की जो डेफिनेशन है वो यहाँ पे सिंपल सी है, भारत सरकार द्वारा क्रिएट या इशू या बनाई गई नहीं हो वो सभी यहाँ पे प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी कहलाती है। सिंपल सा है। सो यहाँ पे आपको ये क्लियर हो गया होगा कि जो प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी है उसकी डेफिनेशन क्या है सरकार की नजर में। पहला ऑप्शन यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। सेकंड जो ऑप्शन है वो आप बोल सकते हो कि यहाँ पे जो पार्शियल बैन है वो, अब इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि कुछ ऑप्शन छोड़ दिए जाए और कुछ ऑप्शन यहाँ पे ले लिए जाए। जैसे कि मेरे पास 15 रुपीज हैं सपोज that, और मेरे पास सिर्फ वही पैसा है। अब मैं सोच रहा हूँ कि मैं एक बाइक लूँ कि एक कार लूँ, ऑफकोर्स नहीं आएगी, बट हम जब छोटे बच्चे होते हैं तो मेले में तो ऑफकोर्स हम सेलेक्ट कर ही सकते हैं ना कि एक्चुअल में मुझे इसमें से क्या लेना है दोनों में से। अब मैं दोनों में डिसाइड करूंगा कि मुझे सबसे अच्छी क्या लग रही है, ठीक है। तो उस बेस पे सिंपली मैं डिसाइड कर लूंगा कि ठीक है मैं इसको छोड़ देता हूँ और इसको ले लेता हूँ। तो आप समझ सकते हैं कि ये भी एक यहाँ पे जो ऑप्शन है वो है। एंड यहाँ पे जो थर्ड ऑप्शन है सिंपली, या फिर आप बोल सकते हो कि जो थर्ड पॉइंट है सिंपली, यहाँ पे जितनी भी क्रिप्टो करेंसी यानी कि ऑल जो क्रिप्टो करेंसी है प्राइवेट क्रिप्टो करेंसी, उनको यहाँ पे बिल्कुल अलाउ कर दिया जाए, लेकिन उनको प्रॉपर तरीके से रेगुलेट किया जाए। और यहाँ पे जो चौथा पॉइंट है वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, काफी महत्वपूर्ण है। कई जो कंट्री होती है, आप बोल सकते हो कि जो कई देश है उन्होंने ऐसा किया है कि जो सेलेक्टिव कॉइन्स हैं, जैसे जो टॉप कॉइन है, जैसे हम बोल सकते हैं कि बिटकॉइन, इथेरियम, हम फिलहाल सिंपली इसमें इतने ही नाम लेते हैं, बाकी और भी अच्छे हैं जिनमें पोटेंशियल है जो कि रियल यूज केस पे काम करते हैं। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है, जैसे हम सभी को पता है कि मीम टोकन ये फिर कोई भी उठा के बना देता है टोकन और उसमें जो लोगों का पैसा है सिंपली वो फंस जाता है। जैसे कि हम सभी को पता है कि कोई भी ट्रेंड चलता है, कोई भी आता है और सिंपली कोई भी एक ट्रेंड पे टोकन बना देता है, तो लोगों का जो पैसा है वो फंसने के चांसेस 100% हो जाते हैं। I know कि रिटर्न भी अच्छे मिलते हैं, बट उनका कोई यूज केस नहीं होता है, वो सिर्फ एक ट्रेंड होता है और जैसे ट्रेंड जाता है टाटा बाय बाय। अब सिंपली यहाँ पे टोटली निर्भर करेगा गवर्नमेंट के ऊपर कि यहाँ पे जो गवर्नमेंट है सिंपली वो क्या करेगी और क्या नहीं करेगी। वो तो हमको जब बिल आ जाएगा हम सभी के सामने सिंपली तभी हमको एक्चुअल में पता लगेगा। एंड सिंपली मैंने आपको ये जितने भी ऑप्शन बताए या जितने भी अभी अपडेट दिए हैं वो कहना है यहाँ पे जो कि एक पर्सन है सिंपली वो कि अवगत है, जो यहाँ पे मीटिंग्स हो रही हैं, जो चीजें सिंपली चल रही हैं उनसे, यानी कि आप बोल सकते हो कि उसको ये सब पता है, तो उनका सिंपली ये कहना है। उसके बाद में यहाँ पे एक सेकंड पर्सन है वो भी यहाँ पे कहते हैं कि यहाँ पे जो मीटिंग है सिंपली वो फ्राइडे को भी, यानी कि हम बोल सकते हैं कि जो 10 तारीख है सिंपली उसको भी यहाँ पे जो मीटिंग है सिंपली वो चल रही है और जो फ्रेमवर्क है वहाँ बोल सकते हैं कि तैयार हो रहा है। एंड सिंपली यहाँ पे जो ड्राफ्ट बिल है उसमें भी काफी चेंजेस हो सकते हैं। क्रिप्टो करेंसी को इंडिया में बैन किया जाए, रेगुलेट किया जाए, क्या किया जाए, सिंपली वो डिसीजन अभी सिंपली पेंडिंग है। वो जैसे ही यहाँ पे सारे डिस्कशन कंप्लीट हो जाते हैं वो सभी यहाँ पे हम सभी के सामने आ जाएंगे जब बिल आएगा तब। सो हम सभी को पता लगेगा जब बिल आ जाएगा एक्चुअल में हम सभी के सामने कि बिल में क्या आएगा और क्या नहीं आएगा। तब तक सिंपली हम सभी को वेट करना है। I hope guys कि आप सभी को वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड मैं मिलूंगा एक और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए।